हेलो दोस्तों, MS WORLD में आपका स्वागत है, जहां आपको मिलता है Competitive Maths और रीजनिंग के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आसान सॉल्यूशन। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमसे जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें।
दोस्तों पिछली वीडियो में हम लोगों ने CGPSC 2020 जो कि 9 फरवरी 2020 को कंडक्ट हुआ है, इसका रीजनिंग पोर्शन देखा था और आज हम लोग इसका मैथ्स पोर्शन देखने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो लास्ट तक हम जुड़े रहिएगा हमारे साथ। फ्रेंड्स ये रहा पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। एक बंदर 30 मीटर ऊंचे खंभे पर चढ़ता है, वह पहले मिनट में 15 मीटर चढ़ता है, दूसरे मिनट में पंद्रह बारह मीटर फिसल जाता है। खंभे के शीर्ष पर बंदर को पहुंचने में कितना समय लगने वाला है? ठीक है फ्रेंड, ये हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वो पहले मिनट में 15 मिनट चढ़ जाता है, 15 मीटर, और दूसरे मिनट में यानी कि फिर अगले मिनट में वो 12 मीटर फिसल जाता है। मतलब कि वो टोटल जो है 2 मिनट में कितना चढ़ता है फ्रेंड्स, इसमें से हम इसको माइनस करेंगे हम लोग 3 मीटर। 2 मिनट में वो 3 मीटर चढ़ता है। ये हमें याद रखना है, दो मिन-, दो मिनट में 3 मीटर चढ़ता है। और हमें दिया हुआ है कि 30 मीटर खंबा है, ठीक है, एक मिनट में वो चढ़ता कितना है, 15 मीटर। तो सबसे पहले 30 में से 15 को हम माइनस कर लेते हैं, 30 माइनस 15 मतलब कि ये 15 मीटर। अब अगर वो 2 मिनट में 3 मीटर चढ़ता है, ठीक है, तो यहाँ से हमें 15 मीटर देखना है कितने देर में चढ़ेगा, 10 मिनट में वो चढ़ेगा 15 मीटर, ठीक है, 10 मीटर में, 10 मिनट में वो चढ़ेगा 15 मीटर। और अगले ग्यारहवें मिनट में, ग्यारहवें मिनट में वो कितना चढ़ता है, 1 मिनट में 15, तो वो फिर 15 यानी कि ग्यारहवें मिनट में वो पूरा 30 मीटर चढ़ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ से हमारा आंसर हो जाएगा 11। फ्रेंड्स ये था दूसरा क्वेश्चन कि महेश के पास कुछ सेब हैं, उसने आधे सेब सुरेश को दिए, किंतु सुरेश से एक सेब वापस ले लिए। उसके बाद महेश ने उपलब्ध, लंबा एक क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जब इसको आप देखते हैं हमको सिर्फ लास्ट, लास्ट वाली लाइन देखनी थी कि अंत में उसके पास उतने ही सेब थे जितने की प्रारंभ में थे। ठीक है फ्रेंड्स, ये याद रखना है कि उतने ही थे। और उसने क्या, क्या किया कि अंतिम सेब जो है ना लास्ट वाले में हरीश से लिया। कौन? महेश ने हरीश से एक सेब वापस लिया, तब उसके पास उतने ही सेब हो गए। मान लीजिए एक्स थे तो एक्स के बराबर ही हो गए। कब? जब वो एक सेब उससे वापस लिया। फ्रेंड्स अगर वो एक सेब वापस नहीं लेता तो उसके पास एक की कमी रहती, ठीक है। और इसके जस्ट पहले वाले में वो बोलता है कि वो टोटल जितने भी है ना उसका आधा पहले देता है, और फिर एक वापस लेता है। तो फ्रेंड्स हमें यहाँ से ही देखना था कि सपोज कीजिए उसके पास एक्स थे और उसने उसको आधा दे दिया, ठीक है, आधा देने के पास अब इसके पास बचा कितना, एक बटा दो, आधा ही बचा। लेकिन एक जब वापस लेता है तो वो पूरा हो जाता है एक्स, ठीक है। तो यहां से हमको निकलता है कि उसके पास दो सेब रहे होंगे जिसमें से वो एक देता था और एक वापस ले लेता था। तो ये कंडीशन हम लोग आगे देखते हैं। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस एक दो सेब का ही था फ्रेंड्स, ठीक है। कभी हम लोग इसके बारे में जब इसका चैप्टर पढ़ेंगे तो इसके डिटेल से मैं बताऊंगा। अभी आप याद रखिएगा कि दो इसका आंसर होता और यहाँ से नन ऑफ दिस इसका आंसर आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों ये था नेक्स्ट क्वेश्चन। यदि n बराबर सात की घात पंचानवे माइनस तीन की घात अंठावन है तब n में इकाई स्थान पर क्या अंक आएगा। N में इकाई के स्थान पर अंक निकालना है फ्रेंड्स। तो आपको याद होगा, आप जानते होंगे कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले हम दोनों की इकाई का अंक ज्ञात करेंगे। जब इनकी इकाई का अंक ज्ञात करना होता है तो हम क्या करते हैं, इसके पावर को चार से डिवाइड करते हैं। तो 58 डिवाइडेड बाई 4, जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ से दो रिमाइंडर बचता है। दो रिमाइंडर का मतलब थ्री इंटू थ्री, ठीक है, मतलब कि नौ। जब इसको आप करेंगे 95 को चार से देंगे तो यहाँ से आएगा 92, कंप्लीट हो जाएगा, और यहाँ से आपका रिमाइंडर बचेगा 95 डिवाइडेड बाई 4 करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा तीन, ठीक है। तीन का मतलब seven into seven into seven, ठीक है फ्रेंड्स, इसका मतलब 243। तो 243 माइनस नाइन, ठीक है, यहाँ से आप जब इसको घटाएंगे तो आ जाएगा 234, 234 मतलब कि इकाई के अंक में चार है, तो यहाँ से इसका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। सुनील ने 1350 में दो वस्तुएं क्रय की। उसने एक वस्तु को 6% हानि पर तथा दूसरी वस्तु को 7.5% के लाभ पर बेचा। इस सौदे में न लाभ न हानि हुई, दोनों वस्तुओं के क्रय मूल्य ज्ञात करने थे फ्रेंड्स, ठीक है। तो इसमें ज्यादा कुछ करना ही नहीं था हम लोगों को। सबसे पहले ये देखना है कि 1350 में दो वस्तुएं खरीदी थी और क्रय मूल्य ही निकालना है। तो सबसे पहले अगर आप ऑप्शन देखेंगे फ्रेंड्स तो आपको यहीं से पता चल जाएगा आठ सात पंद्रह, आठ सात पंद्रह और सात छह तेरह चौदह, ये भी ऊपर हो गया। मतलब एक ही आंसर ऐसा था सी नंबर जिसकी वैल्यू सात और छह तेरह, तेरह सौ पचास हो रही थी दोनों मिला के, ठीक है फ्रेंड। तो इसमें हम लोग को ज्यादा कुछ करना नहीं था, यहाँ से सीधा आंसर आ जाता। अगर इसको आप सॉल्व करेंगे तो भी आंसर आएगा, इतना टाइम हम लोग लगाएंगे नहीं, सिर्फ यहाँ से ले लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। 999 और 4000 के मध्य दोनों को सम्मिलित करते हुए ऐसे कितने पूर्णांक हैं जो अंकों 0, 1, 2, 3, 4 से बनाए जा सकते हैं यदि अंकों की पुनरावृत्ति हो सके, ठीक है। तो आपको बस ये, ये ध्यान रखना था, ये किसी भी फॉर्मूले से निकलता नहीं, थोड़ा सा टाइम टेकिंग था, आपको दो मिनट लगाना था और ये आंसर आ जाता, ठीक है फ्रेंड। देखिए सपोज करते हैं हम लोग नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ निन्यानवे को हम काउंट नहीं करेंगे क्योंकि इसमें ये संख्या दी हुई नहीं है, ठीक है। इसके बाद जो संख्या आती है वो आती है एक हजार, ठीक है, एक हजार आया। और इसके आगे देखते जाइएगा आप, एक हजार एक, एक हजार दो, एक हजार तीन, एक हजार चार, यहां तक के कॉम्बिनेशन में जो है ये संख्याएं दिख रही हैं आपको। लेकिन जैसे एक हजार पांच करते हैं आप, पांच यहाँ पे नहीं है तो यहाँ से नौ तक चला जाएगा ऐसे ही, यहाँ फिर काम नहीं आएगा। फिर आपको एक हजार दस, एक हजार ग्यारह, एक हजार चौदह तक जाना है, फिर ये बीस तक जाना है, एक हजार बीस, एक हजार तीस, एक हजार चालीस तक। ठीक है फ्रेंड, एक दो तीन चार पांच और इन सब में पांच पांच मतलब ट्वेंटी फाइव। ऐसे आपको कैलकुलेशन करके निकालना था ये पांच, एक हजार दस, एक हजार बीस यहाँ से कंप्लीट हो जाता। अब इसके बाद जब ग्यारह सौ आता, ग्यारह सौ में भी सेम पांच से पच्चीस जाता, बारह सौ में भी सेम। तो फ्रेंड्स जब आप लोग यहाँ से निकालते तो आपको पता चलता है कि एक हजार से लेकर के ग्यारह सौ तक के बीच में टोटल ट्वेंटी फाइव आते। ठीक है, वैसे ही ग्यारह सौ से लेकर के बारह सौ तक में ट्वेंटी फाइव, और यह सिलसिला जब आप आगे करते फ्रेंड्स ये ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव जाते जाता, एक हजार से ग्यारह सौ पच्चीस, ग्यारह से बारह सौ पच्चीस, बारह से तेरह सौ पच्चीस, ऐसे आप काउंट करते तो इसकी टोटल वैल्यू थ्री सेवेंटी फाइव आती। ठीक है, और इसमें हमको चार हजार को भी काउंट करना है। देखिए चार हजार में भी फोर जीरो जीरो का ही कॉम्बिनेशन है, तो इसमें प्लस एक कर देते मतलब थ्री सेवेंटी सिक्स आपका आंसर हो जाता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रीजनिंग के थे, ये आया फ्रेंड्स मिक्सचर का क्वेश्चन आया था हमारे पास। रेत और लोहे के एक किलोग्राम मिश्रण में बीस प्रतिशत लोहा है, कितना रेत और मिला दिया जाए जिससे कि मिश्रण में लोहा दस प्रतिशत हो जाए। बहुत ईजी क्वेश्चन था फ्रेंड्स, अच्छे से देखिएगा तुरंत समझ में आ जाएगा। एक किलोग्राम मिश्रण यानी कि एक हजार ग्राम मिश्रण है, ठीक है, इसमें बीस प्रतिशत लोहा है, बीस प्रतिशत लोहा है तो अस्सी प्रतिशत हमारे पास क्या होगा, रेत होगा। ठीक है फ्रेंड्स, बीस प्रतिशत लोहा अस्सी प्रतिशत रेत। अब हजार का बीस प्रतिशत कितना होगा, दो सौ ग्राम लोहा आठ सौ ग्राम रेत। ठीक है, अब बोलता है कि कितना रेत और मिला दिया जाए जिससे मिश्रण में लोहा दस प्रतिशत हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, मिलाना है हमको रेत, लोहे की क्वांटिटी हम लोग चेंज नहीं कर रहे हैं, सिर्फ इसका परसेंट चेंज हो जाएगा। तो जब टू हंड्रेड पर टू हंड्रेड ग्राम ही रहेगा और ये दस परसेंट हो जाएगा, मतलब दो सौ ग्राम बराबर दस परसेंट, ठीक है, तो नब्बे प्रतिशत ये बचेगा, नब्बे प्रतिशत हो जाएगा इसका अट्ठारह सौ ग्राम। ठीक है, दो सौ ग्राम दस प्रतिशत होगा और तो ये अट्ठारह सौ ग्राम हो जाएगा। तो अट्ठारह सौ ग्राम करने के लिए इसमें हमको क्या करना पड़ेगा, एक हजार ग्राम और रेत मिलाना पड़ेगा, यानी कि एक किलोग्राम। ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन पाई चार्ट से था। नीचे एक पाई चार्ट दिया गया है, कुल मासिक आय दी हुई है और इसमें से अलग अलग खर्च दिए हुए हैं, भोजन पर, घर के किराए पर, मनोरंजन पर, और इससे आगे में दो क्वेश्चन पूछे हुए हैं, तो इसका हमको कैलकुलेशन करना था। ठीक है दोस्तों, ये रहा क्वेश्चन पहला इसमें पाई चार्ट के अंदर का कि परिवार द्वारा भोजन और मनोरंजन में संयुक्त रूप से प्रति माह खर्च की गई कुल राशि कितनी है, भोजन और मनोरंजन पे। ठीक है, देखिए दोस्तों, भोजन है ए और मनोरंजन है सी, मतलब ए और सी पर कितना हुआ, 25 और 9 34, 34% जो है हम लोग खर्च किए थे किस पर, भोजन और मनोरंजन पर। तो हमको बस इतना ही करना था, 33,650 का 34% हमको निकाल लेना था और यही हमारा आंसर हो जाता। ठीक है, जब आप उसको कैलकुलेट करेंगे तो आंसर आ जाता डी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, प्रति माह घर का किराया कितना है। ठीक है फ्रेंड्स, हम लोग आ जाते हैं घर के किराए पर। ठीक है, घर का किराया क्या है, बी, बी है 18%, तो इसका हम लोग को निकालना था 18%, तो यहां से इसका आंसर आ जाता 33,650 का 18% हम लोग को निकालना था। यहां से आप निकालते तो आंसर इसका सी आ जाता। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों ये रहा अगला क्वेश्चन आयु से संबंधित। ठीक है, मां की वर्तमान आयु बेटी की वर्तमान आयु की 3 गुनी है। ये है मां, ये है बेटी। ठीक है, मां की आयु कितनी है, बेटी की उम्र की 3 गुनी है, मतलब कि अगर बेटी है x तो मां है 3x। ठीक है, 12 वर्ष के बाद मां की आयु बेटी की आयु की दुगनी हो जाएगी। कितने वर्ष बाद, 12 वर्ष के बाद कितनी हो जाएगी, ये अगर x रहेगी तो ये 2x हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, गौर से देखिएगा आप इसको, बहुत ही इजीली सॉल्यूशन है इसका। दो गुनी हो गई यहाँ पे, तो बेटी की वर्तमान आयु निकालें। जब आपको देखना है फ्रेंड्स, ये अभी भी x ही है और ये 3x से 2x हो गया, मतलब डिफरेंस कितना आ गया, 12 साल के बाद ये भी 12 होंगे और ये भी 12 होंगे, मतलब कि x बराबर जो था ना वो 12 मिला। ठीक है, तो मतलब इसकी उम्र थी 12 वर्ष और इसकी उम्र हो गई 36 वर्ष। इसको क्रॉस चेक आप कर सकते हैं, 12 साल के बाद ये हो जाएगा 24 और ये हो जाएगा 48, ये दुगना हो गया और ये 3 गुना हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ से आंसर आपका डी आता 12 वर्ष। दोस्तों ये क्वेश्चन आए थे रीजनिंग के अंदर, कल मैंने बताना भूल गया था। तो यहाँ से आप देखेंगे कि इसको बस कैलकुलेट करना था आपको, इनका रिलेशन बैठाना था। जब ऐसा आप बैठाते तो इसका अर्थ m का b से क्या संबंध है आप निकालते तो यहाँ से आंसर इसका b आ जाता। ठीक, नेक्स्ट पे जब इसका आप कैलकुलेशन करते तो यहाँ से आंसर ए हो जाता। ठीक है, ये आप चेक कर लीजिएगा, इससे ज्यादा कैलकुलेशन इसमें कुछ था नहीं। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
फ्रेंड्स ये है नेक्स्ट क्वेश्चन टाइम और डिस्टेंस से, ठीक है। मैक्सिमम लोगों से ये क्वेश्चन, मैक्सिमम के लिए ये क्वेश्चन टफ हो जाता है। हम इसे बहुत ही ईजिली आज सॉल्व करेंगे और आप इसका आंसर तुरंत बता पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए ट्राई करते हैं। दो शहर ए और बी 125 किलोमीटर की दूरी पे है। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक डायग्राम बनाना है, ए और बी के बीच की दूरी निकाल लेनी है 125 किलोमीटर, ठीक है। फिर बोलता है एक व्यक्ति पी से, एक व्यक्ति है पी जो शहर ए से, किधर से, ए से जा रहा है वो बी की तरफ, ठीक है। किस स्पीड से जा रहा है, सुबह साढ़े सात बजे जा रहा है फ्रेंड्स, याद रखना है सेवन थर्टी पे जा रहा है और 25 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से जा रहा है, ठीक है। दूसरा व्यक्ति है क्यू जो किधर आ रहा है, बी से ए की ओर आ रहा है और कितने बजे आ रहा है, सात बजे आ रहा है। किस स्पीड से आ रहा है, 30 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से आ रहा है, ठीक है। बस इतना ही कैलकुलेशन था। सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग क्या करते हैं, इसके और इसके टाइम को मैच कर लेते हैं। देखिए ये साढ़े सात बजे और ये सात बजे निकल गया, तो जब ये सात बजे निकला है तो इसको हम साढ़े सात तक पहुंचाते हैं। सपोज कीजिए यहां तक वो पहुंचा है साढ़े सात पे, चूंकि इसकी स्पीड 30 किलोमीटर एक घंटे में थी तो वो आधा घंटा सात से साढ़े सात में कितना चलेगा, 15 किलोमीटर चलेगा। ये दूरी हो गई हमारी 15 किलोमीटर, ठीक है फ्रेंड। 125 में से 15 अगर निकाल देते हैं आप तो हमारे पास बचता है 110 किलोमीटर। दोनों का आप टाइमिंग हो गया साढ़े सात और साढ़े सात, ठीक है। तो अब हम यहां से निकालते हैं, आपको पता है चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, ठीक है। तो जब दो चालें अपोजिट डायरेक्शन में होती हैं तो वापस में क्या होती हैं, जुड़ जाती हैं। एक की स्पीड है 25, एक की स्पीड है 30, दोनों जुड़ के कितना हो गया, 55 किलोमीटर प्रति घंटा चाल हो गया। दूरी कितनी बची हमारे पास, 110 किलोमीटर, और समय कितना ले रहा है यही हमें निकालना है। यहाँ से टाइम निकालेंगे, जब टाइम को आप इधर ट्रांसफर करेंगे तो ये पचपन एक कम पचपन और पचपन दूनी एक सौ दस, मतलब उसको टाइम लगेगा दो घंटे, ठीक है फ्रेंड्स। तो याद रखिएगा हम लोग कैलकुलेशन कहाँ पास से कर रहे थे, साढ़े सात से। साढ़े सात से आगे उनको दो घंटा और लगेगा एक दूसरे से मिलने में, तो मतलब साढ़े सात से दो घंटा साढ़े नौ, तो इस हिसाब से आपका आंसर ए आ जाता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों ये रहा आपका अगला क्वेश्चन टाइम और वर्क से। छह लड़के और दो लड़कियां किसी काम को पांच दिनों में कर सकते हैं, जबकि तेरह लड़के और सात लड़कियां उसी काम को दो दिन में कर सकते हैं। तो सात लड़के और तीन लड़कियां उसी काम को कितने दिन में पूरा कर सकेंगे? बहुत ही इजी क्वेश्चन था, अगर आपसे बनता है तो अच्छी बात है, नहीं बनता है तो जल्दी से हम लोग देख लेते हैं कि इसको कैसे बनाना था। फ्रेंड्स बिल्कुल इजी सॉल्यूशन था। क्या करना था हम लोग को, छह लड़के मतलब कि छह बॉयज तथा दो लड़कियां, टू गर्ल किसी काम को पांच दिन में कर लेती हैं। ये दोनों मिलकर कितने दिन में कर रहे हैं, पांच दिन में, ठीक है। इसके बराबर में ले लेना था आपको तेरह लड़के, कितने, थर्टीन बॉयज प्लस सेवन लड़कियां, सात गर्ल, और ये दोनों मिलके आपस में कितने दिन में काम कर ले रहे थे, दो दिन में। इसको हम सॉल्व करेंगे तो आएगा thirty B ten G is equal to twenty six B plus fourteen G. B को एक तरफ और जी को एक तरफ ले लेते हैं, जब ये इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा फोर बी, और जब ये इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा फोर जी। तो मतलब एक बॉयज एक गर्ल्स के बराबर था। यहां से हमको इसकी वैल्यू पता चल गई। अब बोलता है सात लड़के तीन लड़कियां उस काम को कितने दिन में करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, यही हमें निकालना था सबसे पहले। अब देखिए छह लड़के तथा दो लड़कियां, इसको आप या तो लड़कों में कन्वर्ट कर लीजिए या लड़कियों में, दोनों की वैल्यू एक ही है। तो छह प्लस दो यानी कि आठ लड़के ही ले लेते हैं, ये करते हैं पांच दिन में, ठीक है दोस्तों। यहाँ से हमें एक बॉयज और एक गर्ल्स की वैल्यू पता चल गई, दोनों आपस में बराबर हैं। तो अब हम आ जाते हैं पहली लाइन पे, छह लड़के तथा दो लड़कियां, छह और दो आपस में बराबर है, मतलब कि आठ लड़के या लड़कियां ले लीजिए, ये काम को कर रहे हैं पांच दिन में, ठीक है। तो एक लड़का कितने दिन में काम करेगा, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको याद रखना है कि ये पक्षांतर का नियम काम नहीं करता है, क्योंकि लड़के ज्यादा हैं तो काम कम हो रहा है। अब अगर लड़के कम होंगे तो काम ज्यादा दिन में होगा, ज्यादा का मतलब फाइव इंटू एट होता है, याद रखिएगा, ज्यादा का मतलब गुणा, ठीक है। फिर आते हैं सात प्लस तीन लड़कियां कितने करेंगे, सात प्लस तीन बराबर दस लड़के हो गए। चूंकि एक लड़के जो हैं इतने दिन में काम कर रहे थे तो दस क्या करेंगे, उससे कम दिन में काम करेंगे, कम का मतलब होता है भाग देना, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करते तो यहां से इसकी वैल्यू आ जाती चार, ठीक है। यहां से आपका आंसर आ जाता चार। जब हम लोग टाइम वर्क पढ़ेंगे फ्रेंड्स तो इसके बारे में मैं डिटेल से बताऊंगा कि ऐसा कैसे होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। दोस्तों ये था हमारा अगला क्वेश्चन, P बटे Q बराबर सात, तो P plus Q बटे P minus Q का मान निकालना था। यहाँ से आपको कुछ भी नहीं करना था, P बटे Q बराबर सात दिया है, सात के नीचे कुछ नहीं, मतलब हम लोग एक मान सकते हैं, P की वैल्यू सात और Q की वैल्यू एक रख देना था। तो यहाँ से आ जाता सात प्लस एक बटे सात माइनस एक, ठीक है। यहाँ से आप करते तो आठ बटे छः, जब इसको आप डिवाइड करते तो दो तीन छः और दो चौक और चार बटे तीन ये आपका आंसर हो जाता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। P तथा Q मिलकर किसी काम को 12 दिन में कर सकते हैं, Q और R 6 दिन में, P और R 4 दिन में, तो P Q R मिलकर कितने में करेंगे। देखिए फ्रेंड्स आपको याद रखना था, यहाँ पहले PQ फिर QR और PR है। सपोज कीजिए अगर हम लोग इसको ऐड करते हैं तो हमको क्या मिलेगा, दो बार P, दो बार R और दो बार Q मिलेगा, मतलब टू पी टू क्यू और टू आर मिलता है। इसमें से हम दो कॉमन ले लेते हैं तो P plus Q plus R की वैल्यू हमें मिल जाती है। ठीक है, यही प्रोसेस हमको इसमें फॉलो करना रहता है। करना क्या था हमें, जिसकी जिसकी वैल्यू दी है उनको ऐड कर लेते हैं। चूंकि इनका ये टोटल काम है तो एक दिन का काम हम निकालते हैं, तो एक दिन का काम कितना हो जाएगा, एक बटा बारह, एक बटा छः और एक बटा चार। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, एलसीएम हो जाएगा बारह, एक प्लस दो प्लस तीन कितना हो गया, छः बटे बारह, मतलब एक बटा दो हमारा आया। चूंकि हम लोग यहाँ पे दो को पहले कॉमन निकाले थे, ठीक है फ्रेंड, तो ये जो होगा एक बटा दो हो जाएगा, सब एक बटे में आया तो ये भी एक बटे दो हो जाएगा, इसकी वैल्यू होगी एक बटे चार, और एक बटे चार हुआ एक दिन का काम, तो जब इसको हम लोग अपोजिट पलटते हैं तो वो क्या हो जाएगा, चार दिन, मतलब चार दिन इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों ये था आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। पाल के पास कुछ मुर्गियां और कुछ बकरियां हैं, यदि जानवरों की कुल सिर तिरालीस हैं, ठीक है, और कुल 142 पैर हैं, तो कितनी मुर्गियां हैं ये निकालना था हमें। तो सबसे पहले मुर्गियों को एम मान लेते हैं, बकरियों को बी मान लेते हैं। तो देखिए मुर्गी प्लस बकरी, ये टोटल इनके सिर हैं तिरालीस, क्योंकि सबके पास एक ही सिर होता है। अब अगर इसको करते हैं तो मुर्गी के पास होते हैं दो पैर, तो दो मुर्गी, प्लस बकरी के पास होते हैं चार, तो फोर बी, और ये टोटल हो गए थे वन फोर्टी टू। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको करना ये था कि हमें निकालनी थी मुर्गियां। जब हमको मुर्गियां निकालनी होती है ना, तो हम सीधे से पहले इधर उधर पक्षांतर नहीं करेंगे, मुर्गियों को रहने देंगे, बकरे को कट करना है। तो ये कट कब होगा, जब इन सब का गुणा कर देंगे हम लोग चार से। ठीक है फ्रेंड, जब चार से करेंगे तो देखिए एक नया वैल्यू क्या आएगा, फोर एम आ जाएगा, यहाँ से फोर बी आ जाएगा, और ये इसका गुणा जब चार में होगा तो एक सौ साठ, एक सौ बहत्तर आ जाएगा। ठीक है, एक सौ बहत्तर। जब इसको आप सॉल्व करते तो यहां से आता four M plus four B बराबर एक सौ बहत्तर, और ये तो था ही two M plus four B बराबर एक सौ बयालीस। यहाँ से इनका साइन चेंज हो जाता है, ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, तो यहाँ से ये कट जाता है। यहाँ क्या आता, टू एम बराबर, इससे घटाते तो तीस, तो एम बराबर कितना हो जाता, पंद्रह। ये हमारा आंसर आ जाता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए कथन को ध्यानपूर्वक पढ़िए। सात दिनों में मिनटों की संख्या और साठ सप्ताहों में घंटों की संख्या। सात दिनों में मिनटों की संख्या निकालनी थी हमें, है ना।
देखिए, एक दिन में होते हैं 24 घंटे और एक घंटे में होता है 60 मिनट, ये निकल गया। और दूसरा बोलता है 60 सप्ताहों में घंटों की संख्या। एक सप्ताह में होते हैं 7 दिन, एक दिन में होते हैं 24 घंटे, तो 60 सप्ताह में कितने होंगे? 60 सप्ताह में इतने घंटे। ठीक है फ्रेंड्स, एक दिन में 24 घंटे, 24 घंटे में इतने मिनट, और ये 7 दिन के हो जाएंगे इतने मिनट टोटल। वैसे ही इसको जब हम इसको ऐसा निकालते हैं फ्रेंड्स तो ये आपस में क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाता है, मतलब वन बाई वन। तो यहाँ से हमको क्या निकलता है कि दोनों की मात्राएं आपस में बराबर हैं। ये क्वेश्चन आया था, इजी था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये था नेक्स्ट क्वेश्चन कि पांच सतत विषम संख्याओं का ए बी सी डी का औसत इकतालीस है। ठीक है, ए और ई का गुणनफल ज्ञात कीजिए। याद रखिएगा जब दोनों के बीच का अंतर बराबर होता है फ्रेंड्स, जब अंतर जो है ना सबके बीच का बराबर होता है तो संख्याएं जो होती है ना, इनका जो औसत होगा वो बीच वाली संख्या होती है, याद रखिएगा। तो चूंकि विषम संख्या है तो एक, तीन, पाँच, सात के टर्म में होगी, डिफरेंस बराबर होगा, लगातार है, इसलिए इकतालीस जो होगा ना वो बीच वाली संख्या होगी। चूंकि इकतालीस बीच वाली संख्या होगी तो हो जाएगा तिरालीस, पैंतालीस, उनतालीस, सैंतीस, ये संख्याएं मिलेंगी। अब A B C D E हो गया, बोलता है ए और ई का गुणनफल, मतलब इसका और इसका गुणनफल निकालना था हमें। फ्रेंड्स जब इसका आप गुणनफल निकालते तो इसका आंसर सोलह सौ पैंसठ आ जाता। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यदि किसी स्कूल में साठ प्रतिशत बालक हैं, साठ प्रतिशत क्या है, बॉयज हैं, तो ऑब्वियस सी बात है फोर्टी परसेंट क्या होंगे, गर्ल होंगे। छात्राओं की संख्या दे दी है, मतलब यही इसी की वैल्यू दी हुई है आठ सौ बारह। तो बालकों की संख्या कितनी होगी? बालकों की संख्या इतनी, आपको याद रखना था बस आठ सौ बारह, ये चालीस परसेंट है तो एक परसेंट हो गया इतना और साठ परसेंट हो जाएगा इतना। इसको जब आप कैलकुलेट करते हैं तो आपको बारह सौ अठारह इसका आंसर आ जाता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। शादी के समय एक औरत तथा उसके पति की आयु, औसत आयु तेईस वर्ष थी। ठीक है, हस्बैंड और वाइफ की औसत आयु जो तेईस थी, तो दोनों की आयु मिला के कितनी हो जाती, छियालीस वर्ष हो जाती। पांच वर्ष बाद उनके पास एक वर्ष का बच्चा है। अब सारे परिवार की औसत आयु पांच वर्ष के बाद दोनों में पांच पांच जुड़ता, मतलब दस साल जुड़ता। पांच साल के बाद इनकी आयु हो जाती छप्पन वर्ष। एक साल का एक बच्चा भी जुड़ गया, अब इसकी उम्र हो गई संतावन वर्ष और आदमी हो गए तीन। जब इनको आप डिवाइड करते तो यहाँ से एवरेज उन्नीस वर्ष आ जाता।
ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत ही ईजी सॉल्यूशन था। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। याद रखिएगा फ्रेंड्स, हम लोग जो भी सॉल्यूशन देखने वाले देखते हैं उनमें हम किसी भी तरह का फॉर्मूला यूज नहीं करते हैं। ठीक है, हम लोग जितनी कोशिश करते हैं कि कम से कम फॉर्मूले में ईजी से ईजी सॉल्यूशन मिल सके। ठीक है, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करें और इसे अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। ठीक है फ्रेंड्स, और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन सिंप्लीफिकेशन से था। वह संख्या जिसका साढ़े बारह प्रतिशत एक सौ पचहत्तर सही एक बटा दो है, तो वो संख्या निकाले थे। मान लीजिए वो संख्या है x, ठीक है, x का साढ़े बारह परसेंट मतलब ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट है एक सौ पचहत्तर दशमलव पाँच। ठीक है फ्रेंड्स, इनको हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले पॉइंट को हटा लेते हैं। यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पे जीरो और यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो दस। ठीक है, बस इतना ही करना था आपको। इसको कैलकुलेट करते हैं आप तो यहाँ से आपको चौदह सौ चार इसका आंसर आ जाता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन भी सिंप्लीफिकेशन से है। चौरासी सौ का बत्तीस प्रतिशत और सात सौ साठ का पंद्रह प्रतिशत का मान क्या होगा। देखिए इसमें कुछ भी नहीं करना था, बस आपको इसकी वैल्यू रखनी थी। चौरासी सौ का बत्तीस प्रतिशत प्लस सात सौ साठ का पंद्रह प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, इसको यहाँ से सॉल्व करके आप आंसर ला सकते थे, या आप क्या कर सकते थे, 76 का 15 परसेंट, हमको पता है कि 10 परसेंट क्या होता है, एक संख्या के आगे पॉइंट लगा देना, मतलब छिहत्तर और छिहत्तर का आधा कितना होता है, अड़तीस। छिहत्तर और अड़तीस को आप प्लस करते हैं, ठीक है, तो यहाँ से इसका पंद्रह परसेंट आ जाता है। वैसे ही आप बत्तीस परसेंट निकाल सकते थे। हमको पता है कि एक संख्या के बाद लगा देते हैं दस परसेंट, आठ सौ चालीस, इसका तीन गुना कर लेते तो आपको तीस परसेंट मिलता, और एक परसेंट है चौरासी, तो इसका दुगना कर लेते तो दो परसेंट मिलता। इन दोनों को आपस में जोड़ते और फिर इनको जोड़ लेते तो इसका कैलकुलेशन करके आपको आंसर आता अट्ठाईस सौ दो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है। दो राशियां आठ अनुपात नौ में है, आठ अनुपात नौ में है। यदि उनमें पहली राशि पहली राशि ये ये है ट्वेंटी फोर, तो दूसरी राशि क्या है। देखिए फ्रेंड, एकदम सिंपल था। इसमें क्या करना था हम लोग को कि हम लोग को देखना था कि ऐसा क्या कर रहे हैं हम लोग आठ में जिससे कि ट्वेंटी फोर हो जाए। मतलब हमको पता है कि multiply by three, multiply by three करते तो ट्वेंटी फोर आ जाता। बस हमको यही सेम चीज यहाँ पे करना है, मल्टीप्लाई बाई थ्री। जब इसका मल्टीप्लाई बाई थ्री करते तो ट्वेंटी सेवन आपका आंसर आ जाता। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
किसी संख्या का दो गुना से पंद्रह कम पच्चीस के बराबर है, वो संख्या निकालनी है। ठीक है, हम अब वो संख्या निकाल लेते हैं। सपोज कीजिए वो संख्या एक्स है, इसका दो गुना जो है, दो गुना करने के बाद पंद्रह अगर कम कर देते हैं तो वो पच्चीस के बराबर है। मतलब अगर पंद्रह कम नहीं करते तो वो पच्चीस से पंद्रह ज्यादा होता। बस यही करना था हमें, पच्चीस प्लस पंद्रह मतलब कि वो संख्या हो जाती चालीस। कब? टू एक्स बराबर हो जाता चालीस, दो गुना करने पे चालीस होता तो एक गुना करने पे बीस, आपका आंसर आ जाता ए। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों ये क्वेश्चन था एन और पी दोनों विषम संख्याएं हैं तो कौन सी संख्या सम होगी। ये आपको हमेशा याद रखना है कि दो विषम संख्याओं का योग जो होता है हमेशा एक सम संख्या होती है। अगर कभी आप ये भूल जाते हैं, आपको कंफ्यूजन होता है, तो कभी भी इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, देखते हैं। चलिए मान लीजिए एन और पी दोनों विषम संख्या, सबसे पहले मान लीजिए एन और पी एक को एक मान लीजिए और इसके आगे की विषम संख्या तीन, ये दोनों विषम संख्या है, तो ये किस कंडीशन पे सम हो सकती हैं। देखिए तीन एक कम तीन नहीं हो रहा है, तीन और एक चार हो गया। अब n इंटू पी किए तीन एक कम तीन प्लस दो पांच हो गया, यहां से भी नहीं आया, और तीन और एक चार और फिर प्लस एक किए पांच, यहां से भी नहीं आया, तो यहां से हमारा आंसर ऐसा निकल जाता है। जब भी आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो ऐसा आप एक वैल्यू रख के भी इसका आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। ये रीजनिंग से क्वेश्चन था फ्रेंड्स, ये कल छूट गया था, चलिए बस इसको देखना था। इसको जब आप मिलाते जाते ए इंटू बी का अर्थ क्या है वगैरह वगैरह, तो यहाँ से आंसर इसका दक्षिण पूर्व आ जाता। ठीक है, चलिए हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहा है, यदि प्लस का अर्थ भाग, माइनस का अर्थ धन, गुणा का अर्थ माइनस और भागित का अर्थ गुणा है, तो इसको सॉल्व करना था। बस आपको बॉडमास फॉलो करना था और यहाँ से इसका आंसर आ जाता। ठीक है दोस्तों, तो बॉडमास को फॉलो करेंगे, bracket off, divide, multiplication, addition, then subtraction. ठीक है, जब इसको आप सॉल्व करते तो यहाँ से 46 इसका आंसर आ जाता। दोस्तों मैथ से बस इतने ही क्वेश्चन आए थे CGPSC में, ठीक है, जिसका हम लोगों ने बहुत ही जल्दी सॉल्यूशन देखा और आंसर पता कर लिया है। दोस्तों मैंने इस वीडियो में प्रयास किया कि जल्दी से जल्दी आपको उनका आंसर बता सकूं और शॉर्ट मेथड में उसको सॉल्व करने का तरीका भी बता सकूं। आपको ये वीडियो कैसा लगा, हमारा प्रयास कैसा लगा, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अंत तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching and be connected.